Hello friends, welcome back to your own channel Spot Psychology। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Rorschach inkblot test card 2। यानी आज की इस टॉपिक में हम कार्ड 2 के बारे में जानेंगे कि Rorschach inkblot test का जो कार्ड नंबर 2 है वो किन पर्सनैलिटीज़ को शो करता है या सिंबलाइज करवाता है। So without any time wasting let's start it. दोस्तों, Rorschach inkblot test का जो कार्ड नंबर 2 है वो बेसिकली ब्लैक और रेड इंक का बना होता है और इस कार्ड को ज़्यादातर सेक्सुअल नेचर की तरफ परसीव किया गया है। इस कार्ड में जो रेड कलर है वो बेसिकली ब्लड से रिलेट किया गया है और ऐसा माना जाता है कि इस कार्ड की तरफ जो रिफ्लेक्शन है, यानी इस कार्ड की तरफ किसी भी बंदे की जो रिस्पॉन्ड है वो उसकी ऐसी फीलिंग्स को मैनेज करता है जिसमें उसका फिजिकल हार्म, एंगर हो गया या सेक्सुअल जो है नीड्स की तरफ ये कार्ड शो करवाता है कि उस बंदे के अंदर जो सेक्स से रिलेटेड फीलिंग्स हैं वो कौन कौन सी है। बाज़ औक़ात लोग ये चीज़ें बताते हैं कि वो दो लोगों को साथ में देख रहे हैं, या बाज़ औक़ात वो देखते हैं कि एक बंदा खुद को जो है आईने में यानी खुद का अक्स देख रहा है, और बाज़ औक़ात वो कुछ जानवरों को यानी डॉग को या एलिफेंट को देखते हैं या बेयर को देखते हैं, या बाज़ औक़ात वो इस तरह से देख रहे होते हैं कि कोई बंदा है जो प्रेयर कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें इस कार्ड्स में देखते हैं। यानी इस कार्ड की जो पॉसिबिलिटी पर्सनैलिटी है वो ये है कि अगर लोग इस कार्ड में दो बंदों को देख रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि उस बंदे के अंदर जो है सेक्स से लेके कोई जो है को डिपेंडेंसी होती है, यानी कि उसकी कहीं ना कहीं ऑब्सेशन हो रही होती है, कहीं ना कहीं उसके अंदर सेक्स की एम्बिवेलेंट फीलिंग्स मौजूद होती हैं और उसका जो बेसिकली फोकस होता है वो किसी ना किसी के साथ कोई बॉन्ड बनाना होता है। उसके बाद जो दूसरी चीज़ हमें बताई गई है वो है जो है सेल्फ रिफ्लेक्शन, यानी बाज़ औक़ात लोग देखते हैं कि वो खुद को एक आईने में देख रहे होते हैं, तो ये चीज़ इस पर्सनैलिटी की तरफ जो है शो कर रहा होता है, इस फीलिंग्स को बता रहा होता है कि कहीं ना कहीं उस बंदे के अंदर सेल्फ एब्जॉर्प्शन की फीलिंग्स मौजूद हैं, यानी वो खुद को सेल्फ रिफ्लेक्ट कर रहा है, उसके अंदर कुछ पॉजिटिव या नेगेटिव फीलिंग्स हो सकती हैं और वो जो पर्सनैलिटी है उसकी उसी पॉजिटिव या नेगेटिव फीलिंग्स पे बेस कर रही होती है। नंबर 3 है सीइंग अ डॉग। बाज़ औक़ात लोग उस जो है कार्ड में यानी सेकंड कार्ड में डॉग को देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि उसके अंदर कुछ अफेक्शनेट और लॉयल फ्रेंड की फीलिंग मौजूद है। अगर वो बंदा इसमें कुछ नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है, यानी इसमें अगर कोई वो बुरी चीज़ देख रहा है, तो इसका मतलब यह है कि उसकी लाइफ में कहीं ना कहीं कोई ऐसा डर है जिसे वो फेस नहीं कर पा रहा, कोई ऐसा डर है जिसकी वजह से वो रियल नॉलेज को एक्वायर नहीं कर रहा, उसके अंदर फियर की फीलिंग बहुत ज़्यादा होती है। अगर वो बंदा एलिफेंट को देखता है तो इस कार्ड के मुताबिक उसकी जो मेमोरी है वो बहुत ज़्यादा थॉटफुलनेस है, यानी सोचों से भरी हुई है, यानी वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। और बाज़ औक़ात वो कुछ जो है नेगेटिव इमेजेस को भी देखता है एलिफेंट की पिक्चर देखने के साथ, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं वो अपनी एक नेगेटिव फिजिकल सेल्फ इमेज को देख रहा है। नंबर 4 पे है सीइंग अ बेयर, यानी अगर वो बंदा उस पिक्चर में किसी रीछ को यानी बेयर को देख रहा है तो इसका मतलब है उसके अंदर एग्रेशन, कंपटीशन या इंडिपेंडेंस और रेजरेक्शन की फीलिंग्स बहुत ज़्यादा हैं, यानी उसके अंदर the feeling of vulnerability बहुत ज़्यादा है, यानी कहीं ना कहीं वो अनप्रोटेक्टेड की फीलिंग को शो कर रहा है, यानी वो दिखाता है कि मैं शायद कहीं ना कहीं किसी बहुत ज़्यादा मुसीबत में फंसा हुआ हूँ। नंबर 5 पे आता है कि अगर कोई बंदा उस कार्ड में जो है ये चीज़ देख रहा है कि एक बंदा है जो प्रेयर कर रहा है, तो इसका मतलब ये है वो यानी वो इस पर्सनैलिटी की तरफ, इस फीलिंग्स की तरफ जो है सिंबलाइज करता है कि वो बंदा अपने रिलीजन में सेक्स से रिलेटेड लेके कोई ना कोई प्रेयर कर रहा है, क्योंकि एक्सट्रीमली सेक्सुअल नेचर होने की वजह से इस कार्ड में ये चीज़ें शो हो रही है। यानी अगर वो ब्लड को देख रहा है तो इसका मतलब यह है कि वो अपने उस रिलीजन में कहीं ना कहीं किसी पेन को फेस कर रहा है, और वो पेन किसी भी फीलिंग की वजह से हो सकता है, या वो पेन किसी एंगर यानी गुस्से की वजह से हो सकता है, या कोई ऐसा एक चैलेंजिंग इवेंट आया जिसे वो फेस नहीं कर पा रहा। तो इन सारे चैलेंजेस को और फीलिंग को मैनेज करने के लिए वो बंदा प्रेयर करता है कि मैं इस फीलिंग से जल्द से जल्द निकल जाऊं। तो ये सारी पर्सनैलिटीज़ हैं जो इस कार्ड को देख के एक पेशेंट अपनी फीलिंग्स के मुताबिक बताता है, क्योंकि वो सारी फीलिंग उसके अंदर हिडन यानी छुपी हुई होती है, और ये कार्ड देखने के बाद वो ऑटोमेटिक उसी फीलिंग को रिलेट करके कोई ना कोई पर्सनैलिटी के बारे में बताता है। I hope आज के टॉपिक में आपको कार्ड नंबर 2 के बारे में होली डिस्कस और होली इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। सो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की नेक्स्ट इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।